नमस्कान मैं कशिश और आप देखेर कोड पिलर लाइए जहाएं तरफ राज़त के स्टार पचारों का जो मुद्दा था वो थमा नहीं था कहीं दूसरी तरफ जैदियों ने भी अपने स्टार पचारों को का नाम घोशन कर दिया है आपको बताने कि स्टार पचारे की लिस्ट में सबसे पहले तो मुख्यमांत्री तीपीष कुमार को रखा गया है जिसके बाद बिहार की राष्ट्री अथैश लगण सिंह का नाम से आपको बताने कि जैदियों सभी नामों को सबसे उपर रखना चारा है जिनका भी कुशेश श्वरस्तान और ताराफुर के साथ कनेक्शन हैं आपको बताजें कि जानी वाद से रिलेटेड नाम को सबसे उपर रखा गया है इस बार बिहार में जो उप्चना होने उसमें आपनी सानी की तक्कर होनी है और जिस तरीके से कॉंग्रेस से कनया कुमार और राज़त से तेज सबसे आदोग का नाम सानया है ठीक उसी तरीके से जदियों ने भी अपने स्टार प्रचार की नाम की खुंशना करती है अब ये दो देखने वाली बागोगी कि कौन सी पाटि किस तरीके सी अपना प्रचार परिसार करती है लेकर ये जुकाटे कियाओने साम Yokeden के डखकर अधरा है ये दो अलेशन में देखने वाली बागोगी आपको बना देलें कि जेदियू ने तारापुर में अपने सबसे तेज तरार मत्री अशोग चौधरी को स्टार पचारक बनाया है वाई दुछी तरफ कुशेश्वरस्थार में मुख्य मत्री निटीश कुमार को स्टार पचारक के रूप में और तारा तारा है अब देखना ही होगा कि किस तरी किसे लोग अपना प्रचार प्रसार करते हैं लेकिर एक बात ये भी है कि जैदियू जो हमीशा से कुशेश्वरस्थान और तारापुर में स्पेशल सीट रहा है और जागे समिकड़र के मामने से वहाँ पर एलेक्शन होते आ रहे है अब ये जागी बात कुशेश्वर और तारापुर से हटता है यानि ये दो देखने बाली बात होगी साथी देजस्थी आदव में जिस तरीकी की बात ने कहीं थी कि हम तो चालते है और चनाओ जब भी होगा राज़त की ही जीत होगी वही एक तरफ जहां ये बात है वही दूसरी तरफ ये भी है कि जैदियू अपना जादी बात साबित कर वहाँ से जीत हासिल करना चाहती है वहाँ से कौश जीता है ये बात को देखने बाली होगी लेकिन तब तक के लिए आप देख रहे हमारा चानल आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए हो तो से लाइक करना आप उस्तार की आपने सुझाओ कमेंट्स में जरूर देखें धन्यवाद